कि हिंदि सबको पता है ना प्राइकता बोलते हैं ठीकुच है देखिए प्रॉबबलीटी सबसे पहले 10 तो पढ़े हो है ना तो सबसे पहले क्या है कि इसमें हम लोग बेशिक से समझेंगे तो प्रोबलेटी का टिफ्ट्टेशन में हम लोग आते है लेकिन सबसे पहली आप तो सबसे पहले समझेंगे कि रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है ठीक है और हिंदी में अगर टेंफ क्लास में पढ़के आयो हो तो इसको बोलते थे या द्रीचिक परियोग ठीक है ना या द्रीचिक परियोग तो रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है तो समझेगा रेंडम एक्सपेरिमेंट मतलो होता है देखो ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसका पोसीवल आउटकम्स तो पता है पोसीवल आउटकम्स तो पता है लेकिन उसको प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता है प्रेडिक्ट नहीं किया सकता है मत जो पाहले से नहीं बता सकते हैं ईक्सपैरिमेंट के पहले हुज कि इसका उटकमों और उसको बोलते हैं रैंडम एक्सपैरिमेंट अगर आपसे पूछे के ? बंता है कि इसका कुछ नो कुछ वेल डिफाइंड आउट पूट आ एक्स्पेरिम्ट जैसे थे हम लोग फीजिक्स में भी करते हैं च citrus quanस्टे हो एक्सपेरिमेंट होता है जैसा मालोग को मेव् Bennett कर दो इसका आउटपुल लिया जाएक एक्सपेरिमेंट गीs और इसका आउटबूट भी पता है तो क्या रेंडम एक्सपेरिमेंट हुआ तनसर एक नहीं हुआ लेकिन जैसे देखिए रेंडम आप समझेगा जैसे माली जाए कि हम एक क्वाइन का टॉस करते हैं ठीक है तो क्या-क्या आ सकता है तो हमको पहले से पता है कि या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा तो इसी को हम बोल रहे हैं कि यह पॉसिवल आउटकम्स तो पता है लेकिन कोई आदमी एक्जैक्ट प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है कि टॉस करने पर हेड ही आएगा या तेल ही आएगा मतलब पहले से उसका कि एड़ान समय हम नहीं कर सकते हैं तो उसको बोलेंगे कौन से एक्सपेरिमेंट रेंडम एक्सपेरिमेंट अब जैसे इसका एक्जांपल अगर करोगे एक क्वाइन को टॉस करना ठीक है उसके बाद और ले लो एक डाई को फिकना यह रॉल करना डाई बना समझत हो पासा पासा को फेकना तो उसमें पॉसीबल आउटकस हमको पता है यह नहीं कर सकता है यह सब रेंडम एक्सपेरिमेंट में तिफिनेसन भी लिखाना पड़ेगा सब का है और नहीं तो इसका नोट सुदेते हैं के अलग से क्या करते हो ठीक है इतना बेसिक जो टर्म लोजी है न वो समझते जाओ इस नाइंट टेंज में हला कि पढ़े हो तेंट क्लास में पढ़े हो 11 क्लास में भी था तो देखिए रेंडम समझ में आ गया हम नेक्स पॉइंट में आ जाते हैं सैंप्ल सपैस सैंपल स्पेस ठीक है तो सैंपोल सपेस देखिये क्या होता है सैंप्ल सपेस रेंडम एक्सपेर में करने के बाद अच्बिटॉबिलिंटी में जो भी एक्सपेरिमेंट करैंगे Bak lot its जो एक्सार यह स्पेरिमेंट होगा सेंपल थो होगा कि random experiment करने के बाद जो possible outcomes है जो possible outcomes है उसका एक collection कर लो उसको हम बोलेंगे sample space possible outcomes in random experiment is known as sample space या ऐसे बोल सकते हो कि collection of possible outcomes in random experiment is known as sample space जैसे देखे माल लिया जाए कि हम लोग एक coin को toss करते हैं तो इस case में आपको क्या-क्या possible outcomes हो सकता है वो सबका collection ले लिए तो head या tail यह दो आ सकता है तो दोनों का हम एक set बना लिए set बना लिए मतलब एक जगह इकठा कर लिए ठीक है तो इसका collection ले लिए तो इसको हम बोलेंगे sample space और इसको denote करेंगे क्या आचिसे इस से तो इस मतलब इसमें क्या-क्या outcomes possible outcomes है और लेते हैं माले कि एक डाई को throw करने पर sample space क्या क्या हो सकता है तो 1 2 3 4 5 6 जैसे थोड़ा वह सेट का भी knowledge वना चीजिए सब सेट बन रहा है curly bracket के अंदर यह सब element आ रहा है नहीं आ रहा है और सब कॉमा से separated है तो हम बोलेंगे कि एक सेट है अजर बताव तो इसमें number of sample space तो कितना है इसमें six element है इसको हम sample point भी बोलते हैं यहां पर प्रॉबलेटी के टम में एक sample point है two example point है पूरा collection को हम बोलेंगे sample space और इसका हर एक element जो होगा न उसको हम बोलेंगे sample point कितना समझ में आगा है नो कुछ example करते हैं sample space का देखिएगा ध्यान से समझेगा तो आप लोग बताईएगा हमको sample space का बहुत सारे example करने वाले हैं कि सबसे पहले example करते हैं कि इन tossing one coin या a coin तो sample space में क्या क्या आएगा head tail अब आपको बोले कि tossing of two coin तूगेदर मतलब देखिए दोनों में एक ही आएगा अगर हम ऐसे बोले दन समझेगा कि एक सिक्का को एक वर उच्छा लें एक coin को एक वर फेके और उसके बाद फिर दुबारा एक और उसी सिक्का को दुबारा मतलब टॉस किये या तो दो सिक्का को एक साथ toss किये दोनों में sample space same आएगा तो क्या क्या आएगा एच एच हेड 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 टेल हेड और टेल और टेल टी टी तो आप से पुछे कि number of sample space कितना आएगा 4 ठीक है इसी तरह से in tossing three coins three coins को अगर एक साथ फेके तो toss करें तो three coins में कितना आएगा nine आएगा कितना आएगा अच्छा इसका फर्मूला इन general formula बनता है two to the power n कितना बनेगा एन क्या है कि आप कितना number of times उसको क्या किये हो टॉस किये हो या कितना सिक्का को आप एक साथ उचाले हो जैसे एक सिक्का को अगर हम कर रहे हैं तो एन का value one होगा तो number of sample space होगा इस case में two to the power one अच्छा दो कोईन को अगर toss करेंगे तो two to the power कितना हो जाएगा two हो जाएगा ठीक ना और तीन बार टॉस करेंगे तो कितना हो जाएगा two to the power three eight हो जाएगा और eight आप लिख के दिखा सकते हो कौन कौन होगा जो कि इसको मिटा दूत हैं तो in tossing three coins three coins में देखे कौन कौन आएगा खुद से लिखो कि तो लिख सकते हो आप एक काम करो in tossing three coins और four coins दोनों के लिखो दो तीन coin और चार coin दोनों के लिखिए अज़ा देखिए यहाँ पर हम बताते हैं आपको pattern ठीक है ना यहाँ पर देखो सब देखिए pattern क्या होता है उस pattern से आपको confusion कभी नहीं होगा देखो यहाँ पर एक coin के लिए क्या हुआ one coin के लिए h हुआ और क्या हुआ टी हुआ और अगर two coins है तो इसके लिए h और फिर t और फिर h और फिर t देखिए actually two coin अगर toss किये थे तो कितना आया था चार न आया था तो दो वार head लिख लिए और दो वार tail लिख लिए ऐसे पहले दो वार head लिख लिख लिए और two to the word three eight आने वाला है तब चार वर पहले head लिख लो और चार वर क्या लिख लो tail लिख लो ठीक है ना और इसको इस चारों पे इसको put कर दो देखो h h h t th t t t और फिर से इसी चारों को repeat यहां फिर से कर दो h h h t th t t इसी तरह से अगर four coins के लिखना है तो देखिए four coins के लिख लिख लिखना है तो देखिए four coins के लिखना आने वाला है two to the power four sixteen तो अब 8 बार क्या करो कि h लिखो कितना और हो है one two three four five six seven eight eight times इसको लिखना है और eight times की इसको लिखना है टेल को one two three four five six seven eight ठीक है ना clear है अब आप क्या किजिए ना कि इस आंट पर एवलाट में ठा दीजिए ऐसे एच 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 टी एच टी फिर टीएच एच सही आ रहा है थी जारा ना फिर कहां तक लिखे हैं यहां तक ना टी इच टी ही पांच हो गया अब सही है एँ एग मिनिट चेक कर लेते हैं यहां एच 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 टी एच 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 टी टी एच टी टी एच और फिर टी टी और फिर यही आथ को उठा कि नीचे में रिपीट कर दना ठीक है है एच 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 टी ही एच हो जागा नो ऐसे ही इसी तरस हो जागा एसी आठ को ऊपर में रिपीट किया और फिर से नीचे अब मालोग बड़ेगा यहां पर लेकिन मालोग की concept तो फिर से क्या करेंगे 2 to the power 5 कितना बनने वाला है 32 तो 16 लिखना है और 16 लिखना है और 16 पर एवला पुट कर देना और नीचे 16 बनाने आजाएगा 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 ना ते पैटर्न है ज्यादा से ज्यादा साडली के लिए फोर कॉइंस तक हमको दिमाद में रखना है बागी के लिए कोश्चन नहीं आएगा ठीक इसी तरह से हम लोग देख लेते हैं डाइस के केस में देख लीजे पासा फेकने पर अगर वन डाइ को थ्रो करे तो सैंपल स्पेस क्या क्या बनेगा बनेगा वन टू थ्री फोर फाइव शिक्स और इसी तरह से टू डाइ को थ्रो करे तो नंबर अब सैंपल स्पेस क्या बनेगा टू डाइस तो दो को डाइस को अगर थो करें देखो सिंगुलर होता है डाई और इसका प्लूरल होता है डाइस ठीक ना एक से ज्यादा यूज होता है तम लोग डाइस यह एक्शली यूज करते हैं कईक ना कल दो डाइस को हुष करने पर अ appelह सेंपल स्विष को बनेगा 1011 वंट वंट्व वन्थ्री वंट्री वंहोज फॉर ववं की बनें ना मां यह कि दो द्याइब समझना के करने से या एक ही डाइस को दो वर थो करना या दो डाइस एक साथ थो करना दोनों सेम केस होगा ठीक है ना तो हो सकता है कि पहला बार में वन आये और दूसरा वर थो कि उसमें भी वन आये हो सकता कि पहला बार वन आये और दूसरा वर थो कि तो आये जो भी पोसिविलिटी ज 2 3 2 4 2 5 2 6 तो देखिए इस इस रो में 6 बन रहा है इस रो में 6 बन रहा है 3 1 लेंगे इस रो में 6 बनेगा 4 1 में 6 बनेगा 5 1 में 6 बनेगा 6 1 में 36 बनेगा, तो इस case में देखो, इस case में formula बनता है 6 to the power n, अगर आप dice को एक बार थो कर रहे हो, तो 6 to the power 1 number of samples पर 6, अगर आप dice को 2 बार थो कर रहे हो, ठीक है, तो 6 to the power 2, कितना हो आएगा, 36, अगर 3 times थो करें तो, 6 to the power कितना हो जाएगा, 3, यानि 6 into 6 into 6, कितना हैगा, and turn away, 6 into 6 into 6, 2 and 6, नहीं multiplication आदेगा, इतना दे clear है, तो ए सब लिखने आ जाएगा, लिखने आना चाहिए, और ए सब sample space का concept, ठीक है न, अच्छा देखिए, और इस तरह से sample space हो सकता, आपको बोल सकता है, कि suppose एक ऐसा game है, द्यान दो समझे, देखिए, sample space बहुत सारा तरह से निकल सकता, द्यान दो सुनना, और question को घुमा घुमा कर पूछ सकता है, अब suppose that एक ऐसा game है, द्यान सुनो, एक ऐसा game है, जिसमें मान लिया जाए कि, सुनना, मान लिया जाएक डाई भी थ्रो करना है, और एक क्वाइन भी रखा हुआ है, ठीक है, कह रहा है, सबसे पहले कि मान लिया जाएक क्वाइन थ्रो करना है, अगर क्वाइन पे हेड आए, तो डाई को थ्रो करना है, अदर्वाइज नहीं थ्रो करना है, मतलब दूसरा बार नहीं, डाई को नहीं थ्रो करना है, मतलब फिर से सुनो, अगर क्वाइन पे हेड आए, तो क्या करना है, मतलब डाई को भी रॉल करना है, ठीक है, और नहीं तो फिर नहीं करना है फिर एक बार में गेम खदम अगर मतलब टेल आ गया तो इस केस में अगर हम को इस टाइब को अगर गेम रहे और सेंबल स्पेस पूछे दे तो क्या बनेगा बता हो तो अगर टेल आ गया तो गेम ओवर टेल आ गया तो गेम क्या होगा खदम नहीं कुछ होगा और अगर मालो की कोईन को टोस के हेड आ गया तो जब हेड आएगा तो उसके साथ फिर क्या करना होगा डाई को भी थ्रो करना है तो या तो वन आएगा या तो 2 आएगा या तो H3 आएगा H4 आएगा H5 आएगा H6 आएगा नहीं हो सकता है इस टाइब का गेम अब जैसा define रहेगा वैसा हम करेंगे हो सकता है कि बोले एक इस तरह का गेम है जिसमें सबसे पहले die को throw करना है ठीक है अगर even number आया तो coin को throw करना है otherwise नहीं करना तो seems वेस बन सकता है, तो सोजब सकते हो, अगर आ गया 1 तो क्या इसको थ्रो करेंगे नहीं करेंगे, तरी सिवात है थ्रो करना है, तू aux, मालो क्या गया 2 तो थ्रो करेंगे, तो 2 आगे थ्रो करेंगे, तो हो सकता है, हेड मिल पास। मeries यह को पिर से कौइन को फोर करना है D solution है तो एकाने कऊ दो हैगा हुद तो पुर के साथ टेल भी आ सकता था दूर चुक्स और शिक्स के साथ यह क्रों एसा बनेगा तो कहने कि Hier आनुवसार सेंपल सपेस क्किया होग शेंड करेगा ठिक कना जैसा कोश्चन में कहेगा वैसे हम लोग करेंगे फोड़ा आइडिया हम दे देते हैं सैंपल स्वेस के बारे में ठीक है इसके बाद कुछ एक्जांपल ने लिते हैं प्लेइंग कर्ड से प्लेइंग कर्ड